नवी मुंबई की Vashi खाड़ी पर तीसरा पुल, Dashrath Bhagat ने मछुआरों के लिए मांगा पंद्रह लाख का मुआवजा, सात सौ पचहत्तर करोड़ में निर्माण करेगी L and T.
प्रकल्प की प्रक्रिया गैर कानूनी है, आरोप कर रहा हूं। लोग सही माध्यम से रास्ते पे आएंगे, आंदोलन करेंगे और न्यायालय में भी जाएंगे।
नवी मुंबई की यही वो Vashi खाड़ी है जहां एम एस आर डी सी सात सौ पचहत्तर करोड़ की लागत से तीसरा पुल बनाने की तैयारी में है। लार्सन एंड टुब्रो कंपनी यहां तीन सालों में नए पुल का निर्माण करेगी। इससे वाशी गांव के पाँच सौ पचास मछुआरों की रोजी रोटी प्रभावित होने का खतरा है, जिसकी उपेक्षा की जा रही है। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में नवी मुंबई पुनर्वसन सामाजिक संस्था के चेयरमैन Dashrath Bhagat ने कहा कि नियमों के अनुसार पुल बनाने से पहले स्थानीय ग्रामीणों और मछुआरों की सहमति लेना और सोशल इम्पैक्ट असेसमेंट कराना जरूरी था, लेकिन एम एस आर डी सी और जिलाधिकारी ने अपनी मनमानी की और अवैध तरीके से इस प्रोजेक्ट की शुरुआत कराने वाले हैं। मछुआरा हक आंदोलन का नारा देते हुए Dashrath Bhagat ने कहा कि प्रोजेक्ट को मेरा विरोध नहीं है, लेकिन उसके निर्माण की प्रक्रिया का विरोध है। हम चाहते हैं कि मछुआरों को न्याय और उनका हक मिल सके।
जो कुछ प्रकल्प वो औद्योगिक हो या डेवलपमेंट का हो या सिटी का हो, वो सोशल इम्पैक्ट रिपोर्ट के वो सोशल इम्पैक्ट रिपोर्ट तय होने से या निर्धारित होने से, वो रिपोर्ट बनाने से पहले प्रकल्प की शुरुआत नहीं हो सकती है। ये जो कानून है, कानून का पूरा हंड्रेड परसेंट अवहेलना की है। प्रकल्प की प्रक्रिया जो है, प्रकल्प की प्रक्रिया गैर कानूनी है। तो प्रकल्प नियंत्रण बोलो, प्रकल्प उनका है, वो प्रकल्प संस्था की जिम्मेदारी है कि उन, उन्होंने कलेक्टर को डिमांड करना कि हमें एक देना, तो ये पूरा गैर कानूनी है।
गौरतलब है कि भू संपादन और पुनर्वसन कानूनों के मुताबिक जलाशय या वन जमीन पर बनने वाले प्रोजेक्ट में बाधित होने वालों को मुआवजा देने और उनके समुचित पुनर्वसन का प्रावधान है, लेकिन Dashrath Bhagat ने कहा कि नए खाड़ी ब्रिज के निर्माण में स्थानीय मछुआरों की उपेक्षा की जा रही है। इससे उनकी प्रतिदिन की कमाई, जलजीव और मछलियां तथा हजारों मैंग्रोव नष्ट होंगे। इसलिए नुकसान भरपाई के तौर पर मछुआरों को पंद्रह लाख का मुआवजा मिलना चाहिए। Dashrath Bhagat ने मछुआरों के तालाबों की शिफ्टिंग और परमानेंट जीविका के लिए पी एम सी में एक सौ पचास वर्ग फुट का स्थायी गाला देने की भी मांग की। उन्होंने कहा कि नवी मुंबई पुनर्वसन सामाजिक संस्था ने सभी संबंधित अधिकारियों, विभागों और मंत्रियों को निवेदन देकर मांग की है।
अगर उपेक्षा हुई तो प्रोजेक्ट का तीव्र विरोध करते हुए न्याय के लिए न्यायालय तक संघर्ष करेंगे।
Vashi खाड़ी पुल है, ये जो फोर्थ पुल है, और वो पुल जो ब्रिज है, वो ब्रिज का जो प्रकल्प है उसके अंदर जो फिशरमैन वो फिश और फिशरमैन फिशिंग पे डिपेंड रहने वाला जो डिपेंडेंट है, उनको सही प्रकल्प पूरा होने से पहले या प्रकल्प चालू होने से पहले उनका जो मुआवजा देना है, वो मुआवजा दो हज़ार चौदह कानून जो भूमि अधिग्रहण भूमि अधिग्रहण जो कायदा है, उस कायदे के तहत, एक कानून के तहत उनको मुआवजा देना चाहिए। कानून तहत मुआवजा नहीं दे रहा है, नहीं मिल रहा है, तो हम इस प्रकल्प को आज विरोध है हमारा। हमने विरोध नहीं किया, लेकिन जब नहीं देगा तो हमारा विरोध है। हम ये ये जो न्याय नहीं मिलता है तो हम लोकशाही माध्यम से रास्ते में आए, रास्ते पे आएंगे, आंदोलन करेंगे और न्यायालय में भी जाएंगे।
बताते चलें कि Vashi खाड़ी पर रेलवे ब्रिज के साथ दो पुल पहले से ही कार्यरत हैं। नया पुल प्रोजेक्ट पंद्रह जनवरी दो हज़ार बीस से शुरू होने वाला था, लेकिन हाई कोर्ट के दखल के बाद उसे रोक दिया गया था। अब इसे जनवरी दो हज़ार इक्कीस में प्रारंभ करने की तैयारी है। Bureau report, T V one India.
Latest update और खबरों के लिए टीवी वन इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।